शहर में आए दिन हत्याओं का सिलसिला बदस्तूर जारी है। दिनों दिन शहर में हत्याओं के मामले सामने आ रहे हैं। इसी बीच शनिवार को कलमना पुलिस थाना अंतर्गत एक और हत्या का मामला सामने आया। मिली जानकारी के अनुसार कलमना पुलिस थाना अंतर्गत प्रतिभा लॉन के पास दो दोस्तों में आपसी विवाद के चलते आरोपी जितेश और साहिल ने अपने दोस्त चेतन कमल सिंह ठाकुर को चाकू से वार कर घायल कर दिया। घायल की हालत चिंताजनक होने से उसे अस्पताल ले जाया गया। हालांकि उपचार के दरमियान उसकी मौत हो गई। वहीं पुलिस की तत्परता के चलते दोनों आरोपी गिरफ्तार होने की प्रारंभिक जानकारी सामने आई है। बता दें कि मृतक चेतन पर पहले भी कई मामले दर्ज होने की जानकारी मिली है। हालांकि जिस तरह से आए दिन शहर में हत्याओं के मामले में इजाफा हो रहा है, उसे ये कहना गलत नहीं है कि nagpur अपराधों की राजधानी बन रहा है। इस पर अब पुलिस प्रशासन किस तरह कार्रवाई करती है, ये सोचने वाली बात है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ दिशा हटवार, INBCN NEWS nagpur।